Hello everyone, welcome to MsEducationTV. Haryana board में पढ़ने वाले बारहवीं क्लास के जितने भी स्टूडेंट हैं, एक बार इस वीडियो को ज़रूर देखें। इस वीडियो में हम sociology के वेरी वेरी इंपॉर्टेंट mcq और ऑब्जेक्टिव यानी कि वन मार्क्स जो क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। ये जो क्वेश्चन है बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें। यदि आपको किसी और सब्जेक्ट के भी mcq या फिर ऑब्जेक्टिव वन मार्क्स के क्वेश्चन देखने हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। यदि आपको क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की प्रीवियस ईयर के पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, इस वीडियो में आपको जो है हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में जो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रणाली में पूछे गए प्रश्न पूर्व निर्धारित होते हैं? सर्वेक्षण प्रणाली में। नेक्स्ट है, किन्हीं दो कृषि उपकरणों के नाम लिखें। ट्रैक्टर और हार्वेस्टर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औपनिवेशिक भारत में जिलों का प्रशासन कैसे चलता है? जमींदारी व्यवस्था के द्वारा। नेक्स्ट है, उन्नीस सौ उनतालीस में गांधी जी ने कौन सा पत्र लिखा? हरिजन नामक पत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण का शाब्दिक तात्पर्य, तो इसका शाब्दिक तात्पर्य होता है रंग। नेक्स्ट है, बाजार के दो उदाहरण लिखिए जिन्हें आप जानते हैं। फर्स्ट है फलों का बाजार या थोक बाजार, दूसरा है रेलवे स्टेशन के पास का बाजार। नेक्स्ट है, किस प्रकार के समाज में प्रत्यक्ष लोकतंत्र की संभावनाएं बिल्कुल कम है? तो विशाल और जटिल आधुनिक समाज में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस पद्धति में एक साथ ज़्यादा लोगों को शामिल नहीं किया जा सकता? साक्षात्कार पद्धति में। कौन सी विभिन्नताएं सामाजिक असमानता और बहिष्कार को स्पष्ट करती हैं? तो सामूहिक विभिन्नताएं या फिर अवैयक्तिक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय लोकतंत्र का मूलाधार क्या है? तो संविधान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, mcq क्वेश्चन है, गांधी जी ने नमक कानून तोड़ा, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक आंदोलन के वर्गीकरण का एक प्रकार है? तो सभी जो हैं इसके सारे ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट हैं, तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित सॉरी निम्न में से कौन सा लेख दुर्खिम की चिंता को जो है प्रतिबिंबित जो है प्रतिबिंबित करता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जो फर्स्ट है ये भी सही है, सेकंड थर्ड तीनों ऑप्शन जो है इसके सही है, तो इसमें जो लास्ट ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट देखिए, निम्न में से कौन सा मुद्रित सामग्री का प्रकार नहीं है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, रेडियो।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे संविधान के मूल उद्देश्यों में शामिल किया गया है? तो इसका जो राइट आंसर देखिए, फर्स्ट ऑप्शन भी सही है, सेकंड, थर्ड सभी जो ऑप्शन इसके राइट है। तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस आंदोलन में एक लंबे समय तक निरंतर सामूहिक गतिविधियों की आवश्यकता होती है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक आंदोलन। जो ए ऑप्शन है ये क्या होगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शोध विधि का नाम लिखें। तो इसमें एक जो आपको एक शोध विधि का नाम लिखना है तो सर्वेक्षण, साक्षात्कार और अवलोकन। नेक्स्ट है, किन्हीं दो सामाजिक भेदभावग्रस्त समूहों के नाम लिखें। तो महिलाएं, दलित एवं अन्य उत्पीड़ित जातियां या जनजातियां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सत्य शोधक समाज की स्थापना कब की गई? तो अठारह सौ तिहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द ओनली वे लेख का जो संबंध किस पत्र से है? तो ये हरिजन नामक पत्र से है। नेक्स्ट है, योजना आयोग का गठन कब हुआ? तो मार्च 1950 में। नेक्स्ट है, किस प्रकार की सामाजिक संस्थाएं लोगों को परस्पर संपर्क में ला सकती हैं? तो परिवार से बाजार तक की संस्थाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे देश में किस प्रकार का लोकतंत्र है? तो जो है प्रतिनिधिक लोकतंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, विद्यालय के बारे में छात्रों के विचार जानने के लिए क्या तैयारी करनी चाहिए? तो प्रश्नावली तैयार करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय उद्योगों की शुरुआत भारत में कब हुई? तो अठारह सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य को एक स्थायी पहचान की जरूरत क्यों होती है? अपना अस्तित्व सक्रिय बनाए रखने के लिए। नेक्स्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वर्ण भारतीय समाज में व्यापार और व्यापारी के महत्व को दर्शाता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? वैश्य। जो सी ऑप्शन है क्या होगा इसका राइट, वैश्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वर्ण व्यवस्था में सम्मिलित नहीं किया गया? तो किसे नहीं किया गया? पंचम को। तो इसमें जो बी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुछ जातियों द्वारा अन्य जातियों का जो है उत्पीड़न करना कहलाता है, तो क्या कहते हैं उसको? जातिवाद। तो जो इसमें सी ऑप्शन है क्या होगा? बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से क्या हमारे अतीत का नहीं वर्तमान का भी जो है अभिन्न अंग है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जाति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत भारत में कौन सी एकीकरण उपलब्धि भारी कीमत चुकाकर हासिल की है? तो समाचार, तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन भी सही है, सेकंड भी, थर्ड भी। तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा मुद्रित सामग्री का एक प्रकार है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? समाचार पत्र। जो इसमें सी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह वह कौन सी भारतीय सामाजिक संस्था है जो विशेष जातियों में पैदा हुए व्यक्तियों के विरुद्ध भेदभावपूर्ण व्यवहार को लागू करती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जाति। नेक्स्ट है, भारत का संविधान कब आत्म जो है आत्मर्पित किया गया? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। नेक्स्ट है, कानून के पीछे किसकी शक्ति निहित होती है? तो राज्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतंत्र राजनीतिक स्वतंत्रता जो स्वतंत्रता के अतिरिक्त और क्या है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्थिक स्वतंत्रता और सामाजिक न्याय भी है। स्वतंत्रता से पहले बंदरगाह वाले किन्हीं दो औद्योगिक नगरों के नाम बताने हैं, नाम लिखने हैं, तो मद्रास, बम्बई और कलकत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमींदारी व्यवस्था का कोई एक परिणाम लिखें। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? कृषि उत्पादन कम होने लगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू कार्य में उपयोग किए जाने वाले किन्हीं दो उपकरणों के नाम लिखें। तो गैस, मिक्सियाँ, प्रेशर कुकर, कपड़े धोने की मशीन। नेक्स्ट है, आप अपने घर में उपलब्ध विशेष उद्योग जो उपयोग की किन्हीं दो वस्तुओं के नाम लिखें। तो टेलीविज़न, मोटरसाइकिल और गलीचा। नेक्स्ट है, हमारा आधुनिक इतिहास किस शताब्दी के साथ प्रारंभ हुआ माना जाता है? तो 19वीं शताब्दी के साथ। नेक्स्ट है, विभिन्न प्रकार से उपयोग में लाए जाने वाले किन्हीं दो सार्वजनिक स्थानों के नाम लिखें। तो खुला मैदान, पैदल पटरी, आवासीय बस्तियों में खाली पड़े भूखंड आदि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनता का जनता के द्वारा जनता के लिए शासन कहलाता है, तो उसको बोलते हैं हम लोकतंत्र, लोकतंत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा समुद्र तटीय नगर है? तो इसमें जो बम्बई, जो चेन्नई, कलकत्ता सभी हैं, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक दार्शनिक जो है दार्शनिकता को किस भाषा में जो है लेस ए फेयर कहा गया है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? फ्रांसीसी। ये ऑप्शन क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी जो है शिक्षा पद्धति राष्ट्रवादी चेतना एवं उपनिवेश विरोधी चेतना का माध्यम बनी? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिमी, बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सी व्यवस्था हमारे देश में ब्रिटिश प्रारूप व प्रतिमानों पर आधारित है? तो इसमें ए ऑप्शन भी सही है, बी और सी सभी ऑप्शन सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, योजना आयोग का गठन किस सरकार के प्रस्ताव पर किया गया? तो इसका जो राइट आंसर क्या है? भारत सरकार के प्रस्ताव पर। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना बिल्कुल राइट। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पद्धति में किस पद्धति में संबंधित विषय पर विस्तार से चर्चा की जा सकती है? तो साक्षात्कार पद्धति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा राज्य की सीमा के साथ लगते किन्हीं दो बड़े राज्यों के नाम बताएं। राजस्थान और उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, पारंपरिक तौर पर जातियां किससे जुड़ी होती हैं? तो व्यवसाय से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्मिथ ने किस प्रकार के व्यापार का समर्थन किया था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? खुले व्यापार का। नेक्स्ट है, अठारह वर्ष आयु के समूह जो है सामाजिक समूह को क्या कहा जाता है? तो उसको हम बोलते हैं युवा पीढ़ी। नेक्स्ट है, सामान्यतः हम बाजार शब्द का प्रयोग किस स्थान के लिए करते हैं? तो क्रय और विक्रय के लिए, क्रय और विक्रय के। नेक्स्ट है, किस मानव विज्ञानी ने जो है दोराई गांव का अध्ययन किया? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अल्फ्रेड गेल ने। नेक्स्ट है, सभी वयस्कों का मत देने का अधिकार किसने दिया? सभी वयस्कों को मत देने का अधिकार किसने दिया? तो संविधान ने दिया। नेक्स्ट है, श्रम विभाजन किस सामाजिक विचारक की कृति है? तो ये किसकी है? Emile Durkheim, Emile Durkheim. Next है, सामाजिक विशेषताएं व्यक्तियों के बीच किस प्रकार की जो है भिन्नता को प्रतिबिंबित करती है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्वाभाविक भिन्नता को। नेक्स्ट MCQ क्वेश्चन है, एक खास भौगोलिक क्षेत्र और उस पर रहने वाले लोगों को पर कौन नियंत्रण रखता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्र का भेद दर्शाने वाली सबसे नज़दीकी कसौटी क्या है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राज्य। बी ऑप्शन क्या होगा? सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा देश की जो है अखंडता एवं एकता के लिए काम करने वाला एक घटक है? तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा? सामाजिक सम जो है समरसता। सी ऑप्शन क्या होगा इसका? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश जनसंख्या की दृष्टि से जल्दी ही पहला स्थान प्राप्त कर लेगा? तो कौन कर लेगा? भारत, जो इसमें सी ऑप्शन क्या है इसका? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी वस्तु का जो है कोलकाता से ब्रिटेन को निर्यात किया जाता था? तो जूट यानी कि पटसन का। तो सी ऑप्शन क्या है इसका? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नगर को जो है ब्रिटिश साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के लिए उपयुक्त माना गया? तो इसका जो राइट आंसर क्या आ जाएगा? मुंबई, चेन्नई और कलकत्ता, सभी ऑप्शन राइट है। इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कोई डाउट है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। यदि आपको किसी और सब्जेक्ट की भी या MCQ या फिर ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन देखने हैं तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, और यदि आपको ये जो है क्वेश्चन पेपर पुराने विद आंसर डाउनलोड करने हैं पीडीएफ फॉर्म, तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे रखी है, वहाँ से आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है, भूमंडलीकरण का एक आयाम लिखिए, आर्थिक आयाम, इलेक्ट्रॉनिक अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट है, किसी एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था का नाम लिखिए, तो विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नाई के जूतों का जो उत्पादन किस दशक में हो रहा है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ नब्बे के दशक से, यानी कि उन्नीस सौ नब्बे के दशक से हो रहा है। नेक्स्ट है, पहली बार वित्त भूमंडलीकरण किस कारण से हुआ? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सूचना प्रौद्योगिकी की क्रांति के कारण। नेक्स्ट है, क्या भारतीयों ने अंग्रेजी भाषा में उत्कृष्ट साहित्य रचनाएं की? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, हाँ, यानी कि यस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया गेट एक दरगाह है। तो इसका जो राइट आंसर आपको बताना है कि वो क्या है, बिल्कुल गलत है, वो कोई दरगाह नहीं है, वो क्या है, एक स्मारक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मध्यकाल में पश्चिमी उपनिवेशवाद का सबसे ज़्यादा प्रभाव रहा। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अनुचित, यानी कि रॉन्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, शोध विषय पर कार्य करने के लिए एक निर्धारित प्रश्न चुन लेने के बाद अगला कदम उपयुक्त पद्धति का जो है चयन करना है। तो ये बात क्या है, बिल्कुल सही है। तो इसमें जो यस क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट एमसीक्यू है, भारत में जैन धर्म के लोगों का प्रतिशत क्या है? तो ये कितना है, zero point four percent. Next question देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना इनमें से किसे सुनिश्चित करने का जो है प्रयास करती है? तो जो धार्मिक न्याय ये भी सही है। नेक्स्ट सामाजिक न्याय, राजनीति, सभी ऑप्शन जो इसमें राइट है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, समाजशास्त्र व्यक्तिगत परेशानियों एवं सामाजिक मुद्दों के बीच की कड़ियां एवं संबंधों को उजागर करने में मदद करता है। तो यह कथन है, तो यह कथन किसका है, यह सी राइट जो है मिल्क का, C Wright Milk, sorry Mills. Next question देखिए, निम्न में से कम से कम किस आयु का बच्चा सामाजिक संबंधों के बारे में जानता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, छः वर्ष का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा उन्नीस सौ इकतीस के कराची कांग्रेस संघ जो है संकल्प घोषणा पत्र में शामिल था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें राइट, धार्मिक स्वतंत्रता, धर्मनिरपेक्ष राज्य और जो है वयस्क मताधिकार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहिष्कार, अनादर और शोषण ये किसके आयाम हैं? तो ये किसके आयाम है, अस्पृश्यता। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा राइट, एस जो है पृष्ठता, अस्पृश्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्त्री पुरुष तुलना लिखी गई। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसमें आपको बताना है। तो इसका आप जो आंसर है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि इसका जो है कौन सा ऑप्शन बिल्कुल आपके अकॉर्डिंग राइट होगा। चलो मैं इसका वैसे आपको आंसर बता देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, अठारह सौ बिवासी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आधुनिक काल में किस सदी से जो है जाति और व्यवसाय के बीच संबंध ढीले हुए? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीसवीं ढीले हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये जो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से जो है वीडियो को देखें।
नेक्स्ट है, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत में कितने रेडियो स्टेशन थे? छः। नेक्स्ट है, द सिविल जो एंड मिलिट्री गैजेट कब प्रकाशित हुआ? तो ये अठारह सौ छिहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट है, सुल्तानाज ड्रीम कब लिखी गई? तो 1905 में। साक्षात्कार और सर्वेक्षण में जो है एक भिन्नता लिखी है, तो साक्षात्कार पद्धति में कम और सर्वेक्षण पद्धति में जो है अधिक लोगों की शामिल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अक्षमता एक जैविक कमजोरी है, तो ये क्या है? बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, सर्वेक्षण प्रणाली में हम काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों के विचार जान सकते हैं, तो ये बात भी क्या है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है, आधुनिक काल में पश्चिमी उपनिवेशवाद का प्रभाव सबसे ज़्यादा रहा, तो ये बात भी क्या बिल्कुल सही है, राइट है। नेक्स्ट है, उदारीकरण की नीति के अंतर्गत विश्व व्यापार संगठन में भागीदारी होती है, तो ये जो ऑप्शन है ये भी क्या बिल्कुल right. Next multiple choice question है, निम्न में से किस राजनीतिक अर्थशास्त्री के नाम जो है जनसांख्यिकी की जनसंख्या वृद्धि के सिद्धांत से जुड़ा है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Thomas Robert Malthus, A option क्या होगा इसका राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन्म दर और मृत्यु दर के बीच का संबंध कहलाता है, तो इसमें जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्राकृतिक वृद्धि, दोनों ऑप्शन सही हैं, तो इसमें जो है सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस राजनीतिक अर्थशास्त्री ने बाजार अर्थव्यवस्था को समझने का प्रयास किया? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? एडम स्मिथ, जो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं सदी के सुधार आंदोलनों में किन कुरीतियों को रोकने के लिए जो है विशेष बल दिया गया? तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन सही हो, सेकंड, थर्ड सभी ऑप्शन सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट सभी को। नेक्स्ट है, चार वर्णों का वर्गीकरण लगभग कितने साल पुराना? तो ये है छः तीन हज़ार साल पुराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोध कार्य के लिए हम छात्रों के सीधे प्रश्न किस पद्धति के तहत पूछ सकते हैं? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा समाज औद्योगिकरण के कारण ग्रामीण से स्थानांतरित होकर जो है नगरीय देश बना? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ब्रिटेन में। सी ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल इसमें अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा जो है संविदा खेती का जो है समाज शास्त्रीय महत्व रखता है? तो इसमें कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? इसमें सेकंड और थर्ड, यानी कि जो इसमें यहाँ पे ब और स दोनों ऑप्शन इसके राइट हैं। तो ये दोनों ऑप्शन कौन से में है? जो लास्ट वाला ऑप्शन है इसमें दिया हुआ है, इसमें जो सेकंड और थर्ड दोनों ऑप्शन क्या बिल्कुल राइट, और ये फोर्थ ऑप्शन में दिया हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है द ओनली वे लेखक कौन है? तो गांधी जी हैं। नेक्स्ट है, किस पद्धति में एक साथ ज़्यादा लोगों को शामिल नहीं किया जा सकता? साक्षात्कार पद्धति में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन सी शोध पद्धति है जिसके तहत हम किसी छात्र से सीधे प्रश्न पूछ सकते हैं? तो ये भी क्या है? साक्षात्कार पद्धति यानी कि इंटरव्यू। नेक्स्ट है, वह कौन सी प्रणाली है जिसमें हज़ार, दो हज़ार या इससे भी अधिक संख्या में लोगों से प्रश्न पूछे जाते हैं? तो उसको सर्वेक्षण पद्धति बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नववर्ष का त्यौहार पोंगल केरल में मनाया जाता है। तो ये क्या है? बिल्कुल गलत है। तो ये कहाँ मनाया जाता है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामान्यतः प्रबल भूस्वामी समूह में जो है निम्न जातीय समूह के लोग आते हैं। तो ये जो ऑप्शन है क्या बिल्कुल असत्य है, क्योंकि इसमें जो उच्च जाति समूह के लोग आते हैं, सामान्य प्रबल जो है नहीं आते, निम्न जाति के नहीं आते, इसमें किसके आते हैं? उच्च जाति समूह के लोग आते हैं। तो ये क्या बिल्कुल असत्य है। नेक्स्ट, भारत में पूंजीवाद के कारण उपनिवेशवाद प्रबल हुआ, तो ये बात क्या बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को अंग्रेजी माध्यम में शिक्षा की सुविधा ब्रिटिश शासन की देन नहीं है। तो ये क्या बिल्कुल गलत है, क्योंकि ब्रिटिश शासन की देन है ये इंग्लिश यानी कि जो है इंग्लिश माध्यम में शिक्षा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा संकल्प जो है संकल्पना श्री एम एन श्रीनिवास की देन है? तो इसमें जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, सभी एम एन जो है जो फर्स्ट है ये भी सही है, सेकंड थर्ड सभी ऑप्शन सही है, तो इसमें उपरोक्त सभी क्या हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनजाति जनसंख्या को कितने प्रतिशत भाग मध्य भारत में रहता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा 85%। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा सामाजिक जो है भेदभाव को का स्पष्ट रूप है? तो इसमें जो सी ऑप्शन है अस्पृश्यता क्या हो जाएगा बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट है, पुरुषों और स्त्रियों के बीच असमानता का क्या कारण है? तो क्या कारण है? सामाजिक। तो इसमें जो बी ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सी चुनौती भारत में विविधता के कारण उत्पन्न हुई है? तो कौन सी उत्पन्न हुई है? तो इसमें क्षेत्रीयता, जातीयता, संप्रदायता सभी उत्पन्न हुई हैं। तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामाजिक विषमता एवं सामाजिक बहिष्कार सामाजिक जो है सामाजिक है क्योंकि, तो इसमें जो है यह समूह से संबंधित है और यह सामाजिक और आर्थिक नहीं है। तो इसमें जो सेकंड और थर्ड ऑप्शन दोनों राइट हैं और ये कौन से में दिए हुए हैं? तो ये डी ऑप्शन में दिए हुए हैं दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया गेट स्थित है, तो इंडिया गेट कहाँ पे स्थित है? तो यहाँ पे जो है इंडिया गेट कहीं पे भी नहीं है, क्योंकि जो है दिल्ली में स्थित है इंडिया गेट। तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। गेटवे ऑफ इंडिया पूछते तो मुंबई आता, लेकिन इंडिया गेट कहाँ पे है? दिल्ली में है। तो इसमें डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा कराची कांग्रेस जो है संकल्प घोषणा पत्र में शामिल था? तो इसमें जो है फर्स्ट ऑप्शन भी सही है, सेकंड थर्ड सभी ऑप्शन सही हैं। तो इसमें जो डी ऑप्शन है ये क्या हो जाएगा, बिल्कुल अपना राइट, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, परियोजना कार्य का एक गुण बताइए। तो विद्यार्थी का जो है आत्मविश्वास, मनोवैज्ञानिक जो है संतुष्टि आदि। नेक्स्ट वार्तालाप के द्वारा सूचनाएं एकत्रित करना कहलाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, साक्षात्कार। नेक्स्ट है, बड़े पैमाने पर अध्ययन करने के लिए कौन सी पद्धति का प्रयोग किया जाता है? तो सर्वेक्षण पद्धति का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, महिलाओं को जो है पारिवारिक संपत्ति में बराबर की हिस्सेदारी दिलाने के लिए कौन सहायता करता है? तो कौन करता है, कानून। नेक्स्ट है, ट्रू फॉल्स है, इलेक्ट्रॉनिक अर्थव्यवस्था भूमंडलीकरण का एक आयाम है, तो ये क्या है, बिल्कुल सही बात है, राइट है। नेक्स्ट है, उपग्रह प्रौद्योगिकी के सहायता से हम सुदूर बैठे मित्रों को अपने दस्तावेज भेज सकते हैं, तो ये बात बिल्कुल सही है, आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह भेज सकते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहिष्कार जो है बहिष्कृत लोगों की इच्छाओं के विरुद्ध जो है कार्यान्वित होता है, तो ये क्या है, बिल्कुल सही है, राइट है, तो इसमें ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही। नेक्स्ट, सीमांत किसान और भूमिहीन लोग निम्न जातीय समूह में होते हैं, तो ये बात भी क्या है, बिल्कुल सही है, ट्रू है। नेक्स्ट जो है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है। नेक्स्ट निम्न में से, नेक्स्ट है, निम्न में से किस सिद्धांत के अनुसार किसी क्षेत्र विशेष में लोगों के समूह को स्वतंत्रता एवं प्रभुता प्राप्त होती है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, राष्ट्रवादी। नेक्स्ट है, इनमें से किस संरचना एवं व्यवस्था में उपनिवेशवाद ने नवीन परिवर्तन उत्पन्न किए? तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है ये भी सही है, सेकंड थर्ड सभी ऑप्शन सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामाजिक संसाधनों तक असमान पहुंच कहलाती है, तो इसको क्या बोलते हैं, सामाजिक विषमता। तो इसमें जो ए ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना राइट, नया ऑप्शन क्या होगा इसका अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा कार्य अमीर लोग करते हैं? तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है खुदाई करना, पत्थर तोड़ना, भारी वजन उठाना, तो इसमें कोई भी काम नहीं करते क्योंकि अमीर लोग हैं वो किसी और से काम करवाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातीय जनसंख्या का कितने प्रतिशत भाग पूर्वोत्तर राज्यों में जो है निवास करता है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ग्यारह परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्न में से क्या हमारे समाज की विशेषताओं में सबसे बड़ी चिंता का विषय रहा? तो इसमें जो फर्स्ट है ये भी ऑप्शन सही है, सेकंड थर्ड सभी ऑप्शन सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से भारतीय उपमहाद्वीप की किस विशेषता से जो है विद्वान जो है आकर्षित हुए हैं? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा, जाति। बी ऑप्शन क्या होगा इसका अपना राइट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनगणना के माध्यम से सबसे महत्वपूर्ण सरकारी प्रयास किस विषय पर जो है सूचना एकत्रित करना जो है था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जाति। जो सी ऑप्शन क्या होगा इसमें अपना बिल्कुल राइट। वीडियो अच्छी लग रही है तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और ये जो वीडियो है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको फिर भी समझ में नहीं आता है तो एक बार वीडियो को ज़रूर दोबारा से देखें और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। इन क्वेश्चनों को यदि आप अच्छे से कर लेते हैं तो आप जो है बहुत अच्छे जो मार्क्स हैं एग्जाम में गेन कर पाएंगे। और यदि आपको पुराने पेपरों की जो है आंसर डाउनलोड करने हैं तो उसके लिए जो है वेबसाइट प्रोवाइड करवाई गई है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। वहाँ से जो आप पुराने जो पेपर हैं टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के किसी भी सब्जेक्ट के सभी जो है सेट्स के, तो उनके आंसर जो आप डाउनलोड कर सकते हैं दी हुई वेबसाइट से, जो कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय समुदाय में ईसाई समुदाय का प्रतिशत क्या है? तो 2.3% यानी कि 2.3। सर्वेक्षण के समय आने वाली एक मुख्य कठिनाई बताइए। तो सर्वप्रथम जो है प्रश्नावली की बहुत सारी जो है प्रतियां तैयार जो है करना ही बड़ी कठिनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्र राज्य में कितनी भाषाएं व बोलियां बोली जाती हैं? तो 1632 भाषाएं व बोलियां बोली जाती हैं, 1632। नेक्स्ट है, भारतीय लोकतंत्र का जो है मूलाधार है, तो भारतीय संविधान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उपनिवेशवादी शासन के दौरान जो है प्रचलित दो आधुनिक जो है व्यापारिक नगर कौन से थे? मुंबई और मद्रास, यानी कि बम्बई और मद्रास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन्हीं एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संगठन का नाम बताएं। तो green peace, the red cross जो है एमनेस्टी इंटरनेशनल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामाजिक व शैक्षिक रूप से पिछड़ों को क्या कहा जाता है? तो अन्य पिछड़े वर्ग। नेक्स्ट है, सबसे नई जनगणना का वर्ष बताएं। तो 2011। उसके बाद जो है आपको जो है इसका कमेंट में बताना है कि सबसे नई जनगणना का वर्ष क्या है। इसका जो आंसर मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। नेक्स्ट है, सिल्क रूट प्रसिद्ध व्यापारिक मार्ग है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नहीं, क्योंकि ये पुराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में दिल्ली को देश की जो है वित्तीय राजधानी कहा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? नहीं, क्योंकि जो मुंबई को कहा जाता है देश की जो है वित्तीय राजधानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समाज शास्त्रीय अध्ययन क्षेत्र अत्यंत जो है व्यापक व्यापक होता है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? उचित, यानी कि ये बात बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है, जाति व्यवस्था की विशेष जातियों में पैदा हुए व्यक्तियों के विरुद्ध भेदभावपूर्ण व्यवहार को लागू करती है। तो ये बात बिल्कुल सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देश में जो है राष्ट्रवादी भावना पनपने का कारण था, तो उपनिवेशवाद था, यानी कि उपनिवेशवाद। डी ऑप्शन क्या आ गया, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकतंत्र का अर्थ है, तो लोकतंत्र का अर्थ है सामाजिक न्याय, ये भी सही है, सेकंड भी सही है, थर्ड भी सही है, तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा अपना बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है, ब्रित जो है ब्रितानी उपनिवेशवाद निम्न में से किस जो है व्यवस्था पर आधारित थी, तो ये थी पूंजीवाद व्यवस्था पर आधारित। तो इसमें जो ए ऑप्शन है क्या हो जाएगा बिल्कुल अपना राइट, यानी कि यहाँ पे जो है ब्रिटिश आता, ये जो है गलती से लिख रखा है, यानी कि ब्रिटिश। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामाजिक विषमता एवं बहिष्कार जीवन की एक वास्तविकता है, तो ये बात क्या है बिल्कुल उचित है, तो इसमें जो ए ऑप्शन है क्या हो जाएगा बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनगणना के कार्य को सर्वप्रथम किस दशक में जो है प्रारंभ किया गया, 1860 के दशक में। नेक्स्ट है, जाति व्यवस्था व्यक्तियों को किस आधार पर वर्गीकृत करती है, तो व्यवसाय तथा जो है परिस्थिति के आधार पर। किन्हीं दो संस्था जो है संस, जो है संस्थानात्मक परिवर्तनों के नाम लिखे, यानी कि औद्योगिकीकरण और जो है नगरीकरण। नेक्स्ट है, भारत में कितने प्रतिशत लोग जो है स्वरोजगारी हैं, तो 50% से अधिक लोग स्वरोजगारी हैं। नेक्स्ट है, साक्षात्कार विधि की जो है कमजोरी बताएं, तो इसमें बहुत ज़्यादा लोगों को शामिल नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है, अनुबंधित कार्य क्या है, तो बहुत लंबे समय से काम कर रहे बदली कामगार जिन्हें स्थायी पद या सुरक्षा से वंचित रखा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अर्थव्यवस्था क्या कहलाती है जिसके जो है उत्पाद सूचना पर आधारित होते हैं, तो बाहर रहित अर्थव्यवस्था, बाहर रहित अर्थव्यवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बड़ी संख्या में निर्धारित प्रश्नों के उत्तर किस प्रणाली में पूछे जाते हैं, तो सर्वेक्षण प्रणाली में। नेक्स्ट है, भूस्थानीकरण का अर्थ भूमंडलीय के स्था जो है साथ स्थानीय का मिश्रण है, ट्रू फॉल्स बताना है, तो ये क्या है बिल्कुल सही है, राइट। नेक्स्ट है, जाति एक नवीनतम जो है सांस्कृतिक संस्था है, तो ये नहीं है क्योंकि ये पुरानी संस्था है, तो इसमें जो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, रॉन्ग, यानी कि नहीं, क्योंकि ये पुरानी है। नेक्स्ट है, अछूत मानी जाने वाली जातीय का जो है अधिक जो है अधिक्रम में कोई स्थान नहीं है, तो ये जो आंसर ये भी क्या है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सही, ट्रू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक संस्थान पद्धति एक से अधिक प्रश्नों का जो उत्तर देने के लिए उपयुक्त है, तो यह जो है आवश्यक नहीं है, अर्थात यानी कि गलत है, तो इसमें डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सॉरी सेकंड ऑप्शन क्या होगा, right. Next multiple choice question है, इनमें से किस देश ने 1790 की जो है आधुनिक जनगणना सबसे पहले करवाई, तो ये अमेरिका ने करवाई थी, सी ऑप्शन क्या है इसका राइट। अपने आप को यानी कि स्वयं बाहर से देखना कहलाता है, तो क्या बोलते हैं उसको, स्ववाचक या फिर जो है आत्मवाचक, तो इसमें जो दोनों ऑप्शन क्या है सही है, है और ब। नेक्स्ट देखिए, संस्क जो है संस्क जो है संस्कृतिकरण की प्रक्रिया में निम्न जातियां किस जाति का जो है अनुकरण करती है? तो द्विज जाति का अनुकरण करती हैं। तो इसमें जो सी ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट है सन उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार के जो है संदर्भ में जो है ग्रामीण समाज में हिंदू उच्च जातियों का जो प्रतिशत था तो ये कितना था? ग्यारह पॉइंट सात। तो जो इसमें जो ए ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है खुले व्यापार का जो है समर्थन किसने किया? तो खुले व्यापार का समर्थन किसने किया था? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्मिथ ने, स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है द वेल्थ ऑफ नेशन किताब किसकी लिखी हुई है? तो एडम स्मिथ की। नेक्स्ट है सर्वेक्षण पद्धति का एक लाभ बताइए। तो बड़ी संख्या में एक साथ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। राष्ट्र राज्य का एक उदाहरण देखिए, भारत। नेक्स्ट है साक्षात्कार पद्धति का एक लाभ लिखिए। तो इसमें जो है लचीलापन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइम एसेंट नाम से जो है विशिष्ट पृष्ठ का संबंध किस समाचार पत्र से है? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? The Times of India. Next question है अखिल भारतीय मुस्लिम महिला सम्मेलन में बहुविवाह की जो है प्रथा के विरुद्ध प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया? तो ये किया था जहां आरा शाहनवाज ने, जहां आरा शाहनवाज ने। नेक्स्ट है पक्ष जो है प्रक्षेण पद्धति का एक लाभ लिखिए। तो इस पद्धति के द्वारा कुछ एस जो है असंभव व्यवहारों और प्रतिमानों का जो है पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है अस्पृश्यता को अखिल भारतीय जो है प्रघटना मानना अनुचित है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल अनुचित है, यानी कि गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रितानी उपनिवेशवाद यानी कि ब्रिटेन ब्रिटिश उपनिवेशवाद सामाजिक व्यवस्था पर आधारित था। तो ये क्या है? बिल्कुल अनुचित। तो इसमें जो सेकंड पार्ट है ये क्या हो जाएगा? राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्थानीय सरकार की अवधारणा गांधी जी को जो है प्रिय न थी। तो इसका जो राइट आंसर क्या होगा? गलत। नेक्स्ट है ग्रामीण जनसंख्या के लिए अब कृषि जीविका का साधन नहीं रहा। तो ये बात भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि ग्रामीण जनसंख्या के लिए कृषि जो है आजीविका का साधन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सामाजिक संसाधन पूंजी को कितने रूपों में विभाजित किया गया? तो इसको जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? तीन भागों में। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा? बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है इनमें से कौन सा सामाजिक विषमता एवं बहिष्कार का शिकार रहा? तो इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है ये भी सही है, सेकंड भी सही है। तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट है निम्न में से किस जो संशोधन के बाद महिलाओं का जो है वास्तव में मताधिकार मिला? तो तिहत्तरवा जो जो ए ऑप्शन है तिहत्तरवा संशोधन क्या होगा? बिल्कुल राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है धार्मिक दृष्टि से भारत में हिंदुओं की आबादी है तो कितनी है? 80.5 परसेंट। तो इसमें जो सी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनजातियों को कितने भाषाई परिवारों में जो है बांटा गया? तो चार भाषाई परिवारों में बांटा गया। विश्व भर में जनगणना के लिए किए जाने का सबसे बड़ा कार्य किस देश का है? तो भारत का। नेक्स्ट है, ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई? 1828 में। नेक्स्ट है, योजना की कार्य प्रणाली क्या कहलाती है? तो परियोजना कार्य। नेक्स्ट, राष्ट्रीय आयोग समिति के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बड़े पैमाने पर अध्ययन करने के लिए कौन सी पद्धति जो है सही है? तो इसका जो आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। ये जो क्वेश्चन है बार बार रिपीट हो चुका है, इसका आप मुझे अगर आपने जो है वीडियो अच्छे से देखी होगी तो आप इसका आंसर इजीली बता पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमंडलीकरण का एक आयाम बताएं। तो जो है पार राष्ट्रीय और भार रहित अर्थव्यवस्था आदि। जातीय और लैंगिक अत्याचारों के विरुद्ध आवाज़ किसने उठाई थी? तो ये उठाई थी ज्योतिबा फुले ने। भारतीय नेक्स्ट है, जाति भारतीय भारतीय उपमहाद्वीप से जुड़ा अनूठा संस्थान, यानी कि जाति भारतीय उपमहाद्वीप से जुड़ा अनूठा संस्थान है। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सत्य है। तो ये क्या है? बिल्कुल ट्रू। नेक्स्ट है, विकसित देशों में जनसंख्या का बहुत कम भाग नौकरी पेशा लोगों लोगों का होता है। तो ये बताना आपको, तो ये क्या है? बिल्कुल अनुचित है, रॉन्ग है। उदारीकरण और भूमंडलीकरण आपस में जुड़े हुए हैं पर एक जैसे नहीं है। तो ये क्या है? बिल्कुल सत्य है, ट्रू है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट देखिए, वार्तालाप के द्वारा सूचनाएं एकत्रित करना अवलोकन कहलाता है। तो ये क्या है? गलत है, उसको हम साक्षात्कार बोलते हैं। तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? रॉन्ग, यानी कि गलत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन सा देश जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा स्थान रखता है? तो जो है भारत का चीन के बाद दूसरा स्थान है, तो पहला चीन है, दूसरा भारत। तो इसमें जो बी ऑप्शन क्या होगा? राइट। नेक्स्ट, निम्न में से किसने सत्य शोधक समाज की स्थापना की? तो किसने की? तो इसका जो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट है, ऐसी अर्थव्यवस्था जिसमें उत्पादन के साधनों का जो स्वामित्व कुछ विशेष लोगों के हाथ में होता है, क्या कहलाता है? तो उसको हम बोलते हैं पूंजीवाद। तो इसमें जो ए ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा स्वतंत्र भारत का प्रथम आधुनिक उद्योग था? तो कौन सा था? तो इसमें जो फर्स्ट है रुई ये भी सही है, जूट भी सही है, कोयला खानी ये भी सही है। तो इसमें जो डी ऑप्शन है क्या हो जाएगा? बिल्कुल अपना राइट। तो इसमें जो लास्ट ऑप्शन है क्या होगा? बिल्कुल राइट। यहाँ तक जो अपनी वीडियो कंप्लीट हो चुकी है, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। कोई डाउट है तो आज मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर पूछें। वीडियो को एक बार ज़रूर फिर से ध्यान से देखें, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। और यदि आपको किसी और सब्जेक्ट की भी वीडियो देखनी है इसी टाइप की, तो आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। मुझे Facebook-, Instagram- और Telegram- पे फॉलो करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे सॉरी इनका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट जो है फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपको टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के प्रीवियस ईयर के पेपर डाउनलोड करने हैं विद आंसर यानी कि पीडीएफ फॉर्म में, तो आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दे रखा है, वहाँ से आप मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हैं। Thanks for watching.